हेलो स्टुरेंट्स कैसे हैं आप लोग आई होप कि आप अच्छे होंगे और आज हम पढ़िए वाले हैं बेसे फिफ समस्टर के मिस्टी का एक और टोपिक टाइप साफ केटलाइस्ट लास्ट लेक्चर में हमने कवर किया था कितने प्रिकार का होता और उनकी मेकैनिजम कैस कैसे कैसे दे जाती है नहीं देखिए वीडियो तो डिस्क्रेशन में वीडियो का लिंक डाल दुमां वहां जाके आप देख सकते हो यूनिट के हैं हमारे पास सेकेंड कैटलाइसिस और आज इस लेक्चर में कवर करेंगे हम टाइप साफ केटलाइस्ट और कैटलाइस्ट केटलाइस्ट पोईजन एंजाइम केटलाइसिस तो सुरू करता हूं फिर मैं टाइप साफ केटलाइस्ट बस बोल्ट पर फोकस रखना समझ जाओ गयार इजी टोपी के देखो हाँ भई करवा दो दरसको तो डालता हूं मैं हैटिंग टाइप साफ ठीक है सब टाइप साफ केटे केटलाइस्ट लाइन पर फोकस करो यानिके उत्पे रख के परिकार उत्पे रख चार परिकार का होता मुख्य था यानिके मैं नहीं उत्पे रख चार परिकार का होता त इसे परक फेर के होते हैं के होते हैं ठीक है साव आपने बता दिया हम नेमाल लिया ठीक है बड़ा दो जो अउत हैं सबसे पहला आता है पोजीटिव केट राइस्ट कौन साता पोजीटिभ किरते राइस्पोकस कर hoor podr फॉज कर पोजीटिव चलो साब यह क्या होता पोजिटिव केटिलाइस उसको वालता है धनात्मक उत्पे रख तो ऐसे उत्पे रख जो भी के लिए कब एक बढ़ा देते हैं बाइक चलाए बाइक आपने जब बाइक के रेस एट ते हो ना तो बाइक का जो बैलो सिटी होती है निके स्पीर होती है वह लगातार बढ़ती है बस बिचारे को यही काम करते हैं आप ऐसे नहीं है गयार इसको बाइक चलाने में काम करोगे अपने खाकर बैठ जोगे बाइक पर गाड़ी तेजिस से रपतार पकड़ लेगी वैसा नहीं होता ठीक है तो पोजिटिव केटिलाइस्ट ऐसे केटे लाइस्ट ठीक है जो अभी किरिया का बेग जो अभी किरिया का बेग क्या करते हैं अभी किरिया का बेग बढ़ा देते हैं जो अभी किरिया का बेग बढ़ा देते हैं क्या कहलते हैं पोजिटिव केटेलाइस्ट कहलते हैं पोजिटिव ठीक है केटेलाइस्ट कहलते है ठीग है सर पोजिक्तिव कटेलाइस् gost कहला तत्था इस घटना को हम क्या वोलते हैं इस घटना को मैं 誫्प링 पी क्येडिव क्या स्थथ कहते है व जींद अधम क्या वलता है естоकलाईसस के यह त्टालाइस्स कहते हैं ओके यह तो यार खुद भी लोगे आप ऐसे केटिलाइज जो अभी गिराग बढ़ा देते पोजिटिव केटिलाइस कहलाते हैं इस घटना को हम क्या गोलते हैं पोजिटिव केटिलाइस कहतें ओके जैसे इसांपल फूर इसांपल बड़ा जाए अगर आपको कोई चीज अपने सब्थों में समझानी है तो आपके पास एक उप्सन है एक्जांपल का और अगर इसांपल आप देखे आते हो ठीके पेड्स में तो आपके नंबर कहीं नहीं रहे हैं यह पढ़ेगा कुछ इसको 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 यह बता हिए कि जब बढ़ा देंगे पुजीव होगए जब एक कम करतें गटिव के टिलाइश्ट उंगे ऐसा होगा एग्जांपल बड़ा ज़ो हो रही है एक्जांपल चोड़के मताना या धले यह लिखो मतले लिखो पर EX आपने हेवर प्रोसेस पड़ी है एंटू प्लस थिरी च्छेंज टू मैं करने वाला हूं उद्पे रख एफिट इस यह यूस करा ठीक है सब अब यह मेरे पास talent होता नहीं है दोनमिन के ट्रहाइज वो के सब नहीं है जैए मैंने एक तो यहां मेरे पास एक पॉजिटिब के котором टुिंदन के लगा यह है या या यiają लहाक है एक पोझिटिव क्योंति रूसे बड़ा अपने प्लेीन आप say में सबस्कीराय संपर्ण पास कुंसा यह अब कर लिया एक प्रद्रीनम ओने मेरे पास क्या टो अ यह पैते हैं यह ब्रेक जालाइस टेयर ग्लाइस प्रेट ब्लाइन-फिलेटीनम छोता है यह ब्रेक्टिटिप्ट तो जब आप गिर अब एक कम करों गया यह निके वैलो सुटी कम करों गया तो सिंबल सी बाते है भाई या जब बैलो सुटी कम हो जाएगी आपकी तो वह होगा हमारा निकेटिव केटेलाइस्ट है ना तो मैं डाल देता हूं है इसे नमबर मेरे पास कुन सा आ गया बताव ज और से गिव्य केटेलाइस्ट है निकेटिव केटेलाइस्ट है रही ओंगा नेवाले नहीं उसकी आสे केटेलाइस्ट ऐसे उत्परक गडब कालाते रहुंत थो ऑँज़ेंगा वेग कटालाते हैं जैक लातारा फिका कि एक विकाए आपके निगेडिव कैटेलाइस कला है चलो यार मेंने देünk के एसे केटेलाइस टू के जो अभी रिया मतलब किसका बटे जो अभी लिया का भेग ठीके जो जहाब अभी कि दिया का ध। घटा देते हैं घटा देते हैं निकेडिव के टिलाइस्ट एंसी मतलब निकेडिव के टिलाइस्ट के लाते हैं के लाते हैं कि अरे यार ऐसा बना लोग के लाते हैं तथा इस घटना को हम क्या बोलते हैं तथा इस घटना को इस घटना को निकेडिव चुलिबो जिप केटे लाइसिस कहते हैं लाइसिस कहते हैं है यह एक बारे मासा याद नहीं कि लो अपम देखा आपने कि लो फॉम पंइस का माता कि लो फॉम को लगा और बेहोश किता है कर दinker नहीं कर देफु को हमरों को हम रंगी नो में उपर चिछा ना हो सके थोड़ी सी माताल में ऐलप एलकोल मैं का मतलब तो यहां चेक करना किलोरोफों का जब मैं ऑक्सी करता हूं चेक करें एक बार जब मैं इस किलोरोफों का ओक्सी करता हूं तो बैटे मेरे पास बनता है यहां पर सी ओसी एल ठींड और सी ओसी एल थी यानि के सी ओसी एल टू और मेरे पास एक एच और एक चल वह पार जाता हो यह ना मतबबप इसका फॉस्जी आद्मी जब सुगाए को यह बन गई पॉस्जी और आपने सुगा के उसको बहुस करने कोसिस तो बहुस तो बात में पहला मर जागा बेखती वह ऐसा मानने चलो तो यह होती है और थोड़ी सी मात्राइब में इसने मिला देता हूं मैं एलकोहल और दिस वन इस जो यह मेरे पास आपन्या यह एलकोहल तो पूरी कहानी ठिकी पड़्य यह लोगा एक कर दो def. टो कान होदा है भी बड़ा देते हैं वह कहके लाते है पुजिटिव के लाइस केलाते हैं और चाहब कर देते हैं वह निकेडिव के लाइस क्लते हैं वह तो निना और यह फिलो घ्र्माभ इस घटना को एसगधिना पुल को लिखेज़ी ऐसे घटना को इसे घटना को पढ़ नियों के लिख लिए से कहते चलो साब ऐसे जो तो टैप हों आवाता और्टोर चैट राइसिस ऑटोर कै टेलाइसिस ओतो यान के स्वा का उत्प्रे रख इसे इंदिक है जब अभी के लिए मैं स्वयम उत्पाद ही अभी का रख कि य económ करता है ऑटो केटलाइज चाहिँ है वह ple या यार यह दो सिंपल सिंपल सी चीज़ है आप लोग से है कब दक हुआ यहाँ तक आप पढ़ लेता है ओटो । कैटेलाइस्ट तिसार नंबर हैं हमारे तो डाल दूं है टेंग में और टो मोवाइल नहीं आ अटो कैटेलाइस्ट और के सर आटने के डाला है और अठीम्गाई nya यानि के जब जब किसी अभी के रिया में सुयं मुझ बुक तका मुझ तो उसे हम बोलते हैं आटो लाइस घटना को बहुत לב और लाइन ठीक से हैं लोग को ईजिए सुयं डिराथ को सजब किसी अभी किरिया में और के सब किसी अभी की अच्रवाद ही उत्पे रक कारे करता है उत्पे रखका टळबाइक रेका ताव एक करता तो संसा क्या बोलते करता तो उसे ओट तो तो से ओट ओड़ गया तो कहते हैं ठीक है वह तथा इश करना को कि अधनाफ गड़त जसन्ब ब्रिपात को 5 गटना को ओक्त केटराइसे कहते हैं ओक्त कट्राइस केटिक कमें एक्वाइवल वाला ओक्ञर्च मेड़ीय। वह इसका नवान प्रिमें बच्राइटर वाला यह ऑप जयांक्ट बच्चो वाला कुन है ट्रीं मेरगे पास ठीछ फそうだ सी डबलो सी टू हफाइब क्या ना मैं इसका नाम बतली इसका नाम क्या होगा इसका नाम मतली फास्ट एथिले क्या नाम आशका एथिलेसी एचेट चीएड़ एथिलेसिट का मैं करवाता हूं जल आप बटन बिना किसी अुटि पे रख के मेरे पास क्या होगा CS 3CWO H-C to H5 OH मेरे पास क्यों या बाहर हो गया इस वन इस ओटो के टेलाइस्ट फोचलो यह CS 3CW क्या बट़े यह उठेरा काम बढ़ता है है यानि के उत्पाद ही उठेरा काम कर रहा है वाइज भाई ये मेरे पास ओटो के टेलाइस्ट ठीक है यानि यानि के यह क्या मेरे पास ओटोकेटलाइस्ट क्या ओटोकेटलाइस्ट ठीको यह सब्सक्राइब नाम सबक्राइब है देज वन इस एथिल ऐसीटेड़ water सिटिक एसीटें यह यह बन गया हमारे पास कंपाउंड तो बहें जब किसी अभी कि लिए मैं सुयम उत्पाद रहका काम करता है तो ऑटो कैटलाइज तो उस्से तो ऊस्से तो रहे गया हमारा तो उसे ऑटो कैटलाईज कहते हैं ते इस घटना को हम क्या गोलता है ओट पिलार यह लिखने में पढ़ाने में दोनों सासथ एक लिख भी रहा हूं बहुत लंबा काम पड़ जाता है नेक्स बन देखते हैं तो कितना नंबर मेरे पास थर्ड नंबर है ओके सर फॉर्थ नंबर चेकर लेते हैं इसका ठीक है सर फॉर्थ नंबर चेकर लो पहला नंबर पॉजेटिव हो गया मेरे पास कुंसा हो गया और फॉर्थ नंबर मेरे पास कुंसा गया बेटे या इंड्यूस के टेलाइस अब लगा दुसरी अभी किरिया के लिए उत्पे रखा कारे करती है तो उसको हम इंड्यूस केटिलाइस कहते हैं मैं लिख दे रहा हूं कि जब एक अभी किरिया जब एक अभी किरिया ठीक है सर जब एक अभी किरिया दुसरी अभी किरिया के लिए किसके लिए दुसरी अभी किरिया के है ठीक है सर दुसरी अविकरिया के लिए उत्पेरक कारे करती है उत्पेरक का कारे करती है उत्पेरक कारे करती है तो उसे इंड्यूज्ड ध्यान देना तो उसे इंड्यूज्ड इंड्यूज्ड कैटेलाइस कहते है तो से इंड्यूज्ड कैटेलाइस कहते है तो से इंड्य गतना को एक personal नाम दे तो इस घटना को हमने क्या बोल दिया इंड्यूज क्या यूज्ज कै टिलाइस टेठीक ज styles attend私 type टिलाइस इस के लिए नगई टिलाइस स कहते को इन घटना को इनड्यूज की लिए के लिए उत्पर काट यहestabल लगां तो तो उसे हम क्या बलते हैं? इन्डूस तो उसे induced catalyze कहते हैं तता इस घटना को हम क्या बलते है? induced catalyze कहते हैं अच्छे एक्जामपल फिर साइक्जामपल कितनौ एक्जामपल लिख बाओगे? इस एक्जामपल से तो हम दोनों परहुसान हो गए तो देखो ज़रा दिहान से पेटे यह मेरे पास सोडियम सल्फाइट का ओक्सिकन हो जाता है सोडियम सल्फाइट का ओक्सिकन हो जाता है सोडियम सल्फेट में सोडियम सल्फाइट का ओक्सिकन सोडियम सल्फेट में हो जाता है no reaction, कोई oxical नहीं हुआ, लेकिन सर्थ, सर्थ ये है कि जब एक अभी के लिए, दुसरी अभी के लिए तो पहरा काम करती है, तो ये पहली वाली अभी के लिए, induced, catalyzed होगी, ठीक है, तो अगर मैं इन दोनों reaction को एक साथ मिला दूँ तो ये वाली reaction भी होना, start हो जाएगी, है ना, तो चलो साथ मिला कर देखते हैं इस चीज को, तो साथ मिला दो, चलो, मिला दें महीं, चलो साथ मिला रहे हैं, तो देखो जड़ा ध्यान से, तो दोनों reaction मिलाने पर, दोनो reaction को मिलाने पर, चलो देखो, Na2, ओऊ-फौर इसका नाम है सोडियम सलफएट इसका नाम है तोडियम सलफफइड यह कुछ नहीं आलकुछ 달 यह सुदियम सलफफई का खूडा होगा यानिके सोडियम सलफवाइट में हो गिया तोडियम सलफयट का oxidation हो जाता है इसका बेड़े sodium sulfide का oxidation हो जाता है ओके सर तथा परंतु sodium arsenide का sodium arsenide का oxidation नहीं होता है sodium arsenide का oxidation नहीं होता है फोकस करो लाइन पर ठीक से sodium arsenide का oxygen नहीं होता है ठीक है यानि कि sodium sulfide का oxidation हो जाता है परंतु sodium arsenide का oxidation नहीं होता है यदि दोनों अभी करियाओं को मिला दिया जाए तो ठीक है सोडियम और से नाइट सोडियम और से नाइट का भी का भी हो जाता है मेरे दोस्त हो जाता मैंने बोला ना इंडियूस के लाइस चार पर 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 अपढ़ लेते हैं उत पर पर दग उर्थ पर नभी यानि नहीं के विस्ति यह पर टीलाइस प्रो मोटर एंड डिलाइस्ट पॉज नूट्र ठीक है तो यहां का स्क्रेंट ग्लें सुल लोगां देखते लिए इस है आप पढ़ते हैं केटेलाइस्ट प्रो मोटर एंड केटेलाइस्ट प्रो मोटर ठीक है यह क्या होते हैं तो उत्पे रख बरद को तो तो जब भी या उत्पे रख लगातार काम करें तो एक्मपल यह मेरे पास त्यावे हैं जेयरे पास एनटव यह मेरे पास ट्रीश ट्व डिया ढthink है चैन्सक्र TV मेरे बास ट्यूंस ट्रीजात न हूँ इस त्री ओसटातर फराई है थोड़ी मात्राई मैंने क्या मेला दिया एमिला करता हो भर भर के हमें क्या करता है अमोनिया दिलवाता है लेकिन एफी जो होता बिचारा ठाक जाता है लगाता जब 24 घंटे काम करेगा तो थाक जाता है तो भाइए साइंटिस्स लोगों ने हर चिसका जुगाल निगाल लखा है थोड़ी सी मातरा में यह मॉली बेड़नम ड भड़ती रहेगी बस यह उत्पेरख बढ़ता है और यह ना तो ऐसे पदार्थ याह निकोर्थ यह ऐसे पदार्थ ग्रसिल्थ को बढ़ते हैं उत्पेर बर्धक कहलाते हैं जिसा हीबर विदी में एमोजोता वो एकदा को बढ़ता देख लो और आप सान लिख बात और झ ठीक है ऐसे पधार्थ जो उत्पेरक की किरिया सिलता को बढ़ाते हैं क्या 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 प्रमोटर कहलाते हैं प्रोमोटर के लाते हैं उत्पेरेगी य designer के ऐसे पड़ा जो पेरेगी किया सिल्तों को बढते है Catalyzed Promoter कहलाते हैं फ्रोमोटर के लाते हैं किरने के कमिल्ट कल लगवाड जैसे जैसे है मेरे एंड़ प्लस ट्रेस्ट फिम तो बहुत यहां क्या करता है देखो मैं दो कि हीवर बिदी में हीवर बिदी में हीवर बिदी में ठीक है हेखे प्रोमोटर होता है ठीक होता है जो के रख फी जो के टीलाइस्ट की की रैट्टी वीडियो को बढ़ाता है किरा सिलता क्वेटर को तो बढ़ाता है क्या है तो बढ़ाता है तो एनसे मैं जो है वह कैटलाइस प्रमोटर होता है जो लगता है तो तो टो लोग याद ऐसे पदार जो प्रिट लगता है ट्रमेंटर के लाते हैं अच्छा एक चीजिव रहे ठीक इसका पोजिट लिखा देवादे लिए है च्छल्व झाल इसे पदार जो फिल गटा देता हैं फीर हेसे पदार जो इतपरख की कि इशी इत Об zer करता हैं बदार की की गटा देते हैं को गटना ने द washes ल्ण देते हैं को मत違ग तो गटाव पर ने करते हैं को कहले एक घटा देते हैं ऐसे पदा तहिसन के कँ्यालाइट करते हैं या कहते हैं ऐसे पदार जो उठ्पेयर की तको घटा देते हैं कैटलाइट पॉइजन कहला ते ओके ठीक है तुक्षाब एक्षामपल बादो कर दो में दोना चलने वाला है नहीं क्वेमेश्ट्री रेक्शन मांगती यह और जहां तक हो सकते मेरे दोस्त के मैं रियक्सन लिखा ना दिस बन प्रेटिनम उत्पे रगे कैवे प्रेटिनम क्टिलाइज टेये और थोड़ी सी मात्रव में इसमें रदुमा आर्सनिक सलफाइड के मिला दूंआवा आर्सनिक सलफाइड और ध्वान निकल कर बरावर इसका टू एसे त्री यानिक एनिके मेरे पास ट्रॉपिस पोईजन होता है तिक यह हुआ ऐसे शांपल यह संपर्ग बिधी में समपर्ग बिदी में आर्शन क्सफाइड एस्टू एस्ट्री जो होता है वो एक आर्शन सुलफाइड क्योंता एक उत्पेरक बिस होता है ठीक है उत्पेरक बिस होता है ठीक है जो उत्पेरक प्लेटिनम पीटी की रेक्टिविटी को किरिया सीलता वो क्या कर देता है किरिया सीलता को घटा देता है घटा कि देथा ओके ठीक है कैटलाइस्ट प्रोमोटर्जी हो गए मेरे पास और कैटलाइस्ट पोजन भी ओगए अब नेक्स पढ़ लेते हैं एंजाइम केटलाइस तो यहां का सब ढल सोना आपने एंजाइम केटे लाइस सिस ठीक है इसको हिंदी में कहते हैं एंजाइम उठ प्रेरण क्या गोलते हैं आपको थोड़ा धादो के वारे में एंजाइम उछ अनुभार वाले प्रोटीन होते हैं यह बनते हैं इसलिए रसाइनिक उत्पेरक भी कहते हैं और एंजाइम दवारा ठीक है किसी रसाइनिक अभी किरिया में एंजाइम दवारा उत्पेरक कहलाता है पहुत सारे पोइनाते हैं इसमें यार मैं लिख बाद हो यह समझा दूआ एक ठीक है सर लिख करो चिछ को मैं लिखाता रोगो और समझाता रोगो लिख भी जागा और समझ वी जाओगए आप लोग है ना तो मेरे पास इंजाइम में होते हैं लाईन पर फोक्स करो ऊच्छ अनुभार वाले ठीक है उच्छ अनुभार वाले जटिल ठीक है जटिल नाइटोजन युक्त एंजाइम उच्छ अनुभार वाले जटिल नाइटोजन युक्त कार्वनिक पधार्थ होते हैं ठीक है कार्वनिक पधार्थ होते हैं ओके कार्वनिक पधार्थ होते हैं ठीक है स होते हैं क्यों देलाल ये प्रोटीन होते हैं अरे भाइया प्रोटीन होते हैं ठीक है एंजाइम उच अनुभार वाले जटिल नाइट्रितन जो कारपनिक पदार्थ होते हैं अर्थाथ प्रोटीन होते हैं चलो साथ ठीक है मैं आगे पढ़ता हूं कि एंजाइम उच अनुभार वाले जटिल नाइट्रोस नियुक्त कार्पनिक पदार्थ होते हैं अर्थाथ प्रोटीन होते हैं अच्छा आप लोग बोड़त नहीं हो रहे हो ना अराम सब पढ़ो इस टोपिक को अगर बहुत हो तो आदा तो गाउने ना यह जीवित कोशिकायों में बनते हैं यह जेवित पधार्थ सु मैं पाई जाते यह जैव कोशिकायों में बनते यह कोशी अभी करिया का उच्पहर आँच एंजाइम उत्पहरां कहलाता है यानिके एंजाइम नगाइम कभी आपने दूस सेथरी खाया अडिया दूसरी सभालोके दूसरी बारैया यापने विध्या एंजाइम हता है एते wisely बनाने जाइमेस इंवल्टेज ठीक है डाइस्टेस माल्टेस बहुत सारे झायम यूज होते हैं हर जगह यार एंजाइम की भरमार भरी पड़ी और लेकिन एक खास बात इसमें यहाती है कि जो भी रसाइनिक विक्रिया एंजाइम की होगी बहुत वह सिलो होगी ठीक है घंटे-दो सब्सक्राइब करने के लिए कार्वनिक दिरे खाते रहते हैं और दिरे दिरे ये नया प्रोडेक्ट बनाते रहते हैं तो बहुत बड़ी एहम भूमी का है उध्योग में इन एंजाहिम की और संपर्ग करता है और सी सकष बढ़ी में हमारा सी शक्राओं करता है तो यार बहुत सारे उध्योगों में निकल काम करता है पएब धो करते हैं जिनका बोलता है उद्धियों क्या जो मैंने बन Father अगेर आहुए्ट बोला न हुआ हम राब不 वह कहते हैं इन जाइंक करत कहला्य लादर वह साईनिक आखकृए मत बचैब एंजाइम के छटता है है एंजाएं मिंजाइम कैटन लाँसिस कहे लाता है कि इंजाएं के टेलाइसिस कैलाता ठीक है हि स्मुझ माओगा जागा ड़र मत यार एक चीज़ बियादको एंजाइम का पोलाईडी वीलिएंउड्युस का कौन से विलियन उद्पियरक होता है ध्यान देना आ का को लाइडियल सोल्यूशन को लाइडल सोल्यूशन यानिके को लाइडी बिलियन एंजाइम का काम करता है लाइन पर फोकस करो एंजाइम अरे यार एंजाइम का को लाइडी बिलियन ठीक है कैटेलाइस्ट कैटेलाइस्ट एंजाइम का कुलाइडिमिलियन केटिलाइश यानिका उत्पेरक की भाती बेवार करता है बाती बेवाहर करता है बेवाहर करता है सिंपल सी लाइन है अच्छा यह बताओ यह सवांगी है निके होमोजीनियस केटिलाइस है या हेट्रोजीनियस केटिलाइस है तो जितने भी जतनी इद्जिफय कुस्त हैंड होती है इंशांड है होता है यह है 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 फॉर इग्जाम्पल पर जितने इखामपल हो सके यह नहीं पढ़ने वाला की थोई लिए भूंपल नहीं पढ़ने वाला कोई भी बस पढ़े हो किया एक्जामपल लेगा आपको ठीक है तुमने पहले किस का ठीक है सर पहलेक्जामपल लगवा दो nearest पहले में अलंफ जिहां देना तो बेटे तो कि संसर करें का बंगा कर दो आप उचला बता दो आज कि भैंल मेंने का बने है क्या बनने वाला है क्या वाला है त्रकर रहा है न भाईस ठीक है त्fight O11 plus H2O ठीक है मेरे पास क्या बनके तयार होगे बटे मेरे पास जो उत्पे रख होता वो था invertase क्या होता है invertase धियान देना invertase यहां पर उत्पे रख काम करता है तो एक अनों बनता है glucose का और एक अनों बनता है मेरे पास fructose का बहुत बड़िए अग्जामपल है तो यहां पर invertase क्या है एक एंजाइम है जो कि इसको खाखा के खाखा के glucose और फ्रक्टोज में चेंज करते गा मेरे दोस्तों यह क्या बनेगा glucose बनेगा और यह बनेगा मेरे पास स्टार्च का जल अब घटन ठीक है साफ इसे नहीं होता नूर्मल तरीके सब्सक्राइब के पकड़के जल में घोल दिया मैंने ठीक है अच्छे तुमने स्टार्च देखा गई ठीक है नहीं देखा ना तो खुछ सबना लेना अपने आप जो चावल होते हैं चावले को पर वाइट पानी जमा हो जाता है यानि के गौड़ा पदाद जमा होता है जिसे हम माड कहते हैं माड में स्टार्च की भर-भर के मातर होती है जितना चाहूं पी सकते हो बहुत पावर होती है उसके अंदर ठीक है तो मेरे पास क्या सी 6S10-05 का वह एंपलस भाईया एंच्ट ऊह एंजाईम जो काम करता है यहां पर डाई स्टेज एंजाईम का करता है डाईस्ट एंजाईम जो कि माल्ट में पाई जाता माल्ट मतलब जो को वालकर 10 का चाने पर एक पदात बनता आथा नेक्स पॉइंट देखते हैं अवह ठीक सिसको द लुए नियुकोस का बिटन गुलूकोस का बटन धुम्णक्र टिकसर का बात है सर बहुत सार एक्जांपल आप याच जब घौकर करता फॉर्मुला एस ट्वेल और शिक्स पिलस गुलुकोष का बुटन करने वाला हुँ मैं आप बुटन करूंगा यार जला पुटन कर रहा हुँ मैं टू सीटु एच फाइब एथिल एलकोहुल पिलस मेरे दोस्त पिलस क्या बनने वाला है कारवन डायक साइट सीओ टू इसका नाम है एथिल alcohol क्या ना मैं इसका एतिल alcohol फोकस करो बोल्ड पर एतिल alcohol अब एक बार बादो मेरे दोस्त के बारे में कि ये क्या मेरे पास एतिल alcohol है इसका नाम का भी पहला सुना आपने ये बोई है जो कि आदमी यानि दारूबाज जो ह्ते हैं इसको ठी के लगा है यह एक रम विस ns बर beta हो से किर में कितना डालना होता हुआ UP happens क्या बोलते हैं और आपने इंस्टाग्राम बगारे पर देखा होगा भाई जब एक पवा मार देता है तो फिर उससा बड़ा कोई तागत बनी होगा है ना तो यह मेरे पास एथिल अलकॉल तो यह सी सिस एस्ट वैल ओ सिक्स तो यह बनेगा मेरे पास एंजाइम कुंसा काम कर दूसी बना दो ऑफ चलो एक लिगवादू में फच्रूतर नमबर दूस्ट से दही बना रहा होना आज दूस्से दही अच्शब रहों गया सन्में बनाया नहीं बनाया अरे बहुत बार मनाया यार देमें ने ठीक है दूस से लई तो इंजायम काल लेक्टो वेसीलस कौन स कि सोल ले उसके बात पढ़ते हैं फिर चेच को अज़ च्छिते एक पर और लेते हैं कि मेकेनिसम आफ एंजाइम कट लाइस सुनारे फिर दा लेते हैं अञाधिंग मेकैने इसमफ मैकैनिसम थिके एंजवाइम ठीक एंज़ाइम ठीक मेकैन एनजाइम करड़ी झीज ठीक है बड़े मेकैनिजम आफ एंजाइम के टेलाइसिस ओके सर करवा दो सर करवा दो इसको कुछ नहीं है पहला पोईन याद कर लो देखा मैं थोड़ा सब्सक्राइब बादो फिर समझाओ मैं इसके बारे में पहला पोईन यह है कि एंजाइम का कॉलाइडी विलियन उत प मावचा में इस इंतर सिंगल वोगा ओ उफासित होते हैं और यह सभी क्या होते हैं आधिक अधिक आपले के परीपूरक होती है ठीक है ताले में चाले के समाहन फिक हो जाते हैं इसको हम लोग एंड की मोडल भी कहते हैं कि बोलते हैं इसको लोग एंड की मोडल ठीक है सर लोग एंड की मोडल प्लादो आप तो लोग को लाइन पर मेरे पास जो कहानी आती है कि एंजयाइम का इसका एंजयाइम का कोल लियान एंजयाइम का कऊंसर बिल्याइक एठीक है सार उत्पेरक के समान, धियान देना, उत्पेरक के समान बेवाहर करता है, अब नेक्स पॉइंट मेरे पास आता है, तो कॉलाइडी बिलेन में कॉलाइडी कड़ों होते हैं, है ना, तो कॉलाइडी कड़ों की, लाइन पर फोस करो, ठीक से, कॉलाइडी कड़ों की, कॉलाइडी क कलों की ठीक है को लाइडे कलों की सता पर ग्यर्श पर किया होती है क्यों टे क्यूटी होती है क्योंटी होती है जिसमें हुआ सबस्क क्रिये समय यादिखे एक्टि क्रिये समenc साजों क्या बोलता है active group के दें उसमय सथ ढूरुप गोरुप यानि के एक्टिव गुरुप जो आ होते है मेरे पास को मूंस होते है एक्टिव गुरूप एस अगया एक्टिव ग्रुप at single पोननने चिति थीदे मैं ज्यूंग इस हर एच सिंगल रॉन हर रहे सिंगल तहřे औश्य श्यूंग हर शिंद्व उन्ट कर वह रहे ते इसल होते हैं यह लगए सब्सक्राव। होते हैं ठीक है ऌपस्थित होते हैं ठीक है यौर्यों के तो बोल्जेज़ आपक्रसित होते हैं यह सब जैनित होते हैं है यह सबी तहके एक टिफ सेंटर होते हैं को तैट camera एक्टिव सेंटर होते हैं इनकी एक विसेश अकरती होती है क्यों होती है इनकी एक विसेश अकरती होती है इनकी एक विसेश क्यों होती है अकरती होती है इनकी विसेश अकरती होती है ठीक है अब देखो वे अभीकारक अनू वे अभीकारक अनू इनकी विसेश अकरती होती है वे अभिकारक अनू, लाइन पर फोस करो, वे अभिकारक अनू, ठीक है, वे अभिकारक अनू, जिनकी अकरती, इनके परिपूरक होती है, यादि के कम्पलिमेंट्री से परिपूरक होती है, परिपूरक होती है, ठीक है परीपुरक होती है सता पर ताले में चावी के समान काई में बिटे लोक में की के समान की के समान फिट हो जाते हैं एक कंप्लेक्स बनता है के बनता है एक संकूल बनता है एक कंप्लेक्स बनता है जो तुरंत अब भटित होकर जो तुरंत अब भटित होकर ठीक है प्रोड़क्ट बनाता है प्रोड़क्ट बनाता है तथा के टेलाइस्ट अलग हो जाता है कि तैटलाइस को टारीक किलाइस अलग हो श जाता है ठीक है इसे निमपिकार समझ ने चाहें सकता है एस के यह मेरे पास जो है ना भिते त्यान दिन लाइन कहना दो चलो है रज़ाओ यह मैरे पास एंजाइब टिक है ईफए है नियाहीम ठिक है लाइन पर धिहांद samma 20 is enzyme ठीक है ठीक है यह मेरे पास in R हो गया पिलस कि यह एंजाइम हो गया एस फोर सबस्टेंस सबस्टेंस यह मेरे पास हो गया अभी का रख ठीक है अब चैन्स टू कि एक बनेगा इंटर्मेड कंपाउं यह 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 बनके मेरे पास इस वह बलता हूं मैं एंजाइम कि एंजाइम सबस्टेंस सबस्टेंस कंप्लेक्स के नाम इसका एंजाइम सबस्टेंस कंप्लेक्स ओके चैंज टू ठीक है यह मेरे पास एंजाइम अलग हो जागा और मेरे पास प्रोडेक्ट अलग हो जागा ठीक है यानि कि इसको मैं थोड़ा दूदर लिख दूँ एंजा थो आप नेत को ne जाएका इसको देको और मैं कुछ इस तरह समझ सकते हैं उसको तो समझने साथ प्लस अफ सेम करती वालो अ मिए जिसमें एस मेरे पास स्टयंट यह मेरे पास सबस्टेंस क्या बेड़ेखेंYes मेरे पास सब्स्टेंस इसको वोलता हूं मैं सबस्तेंस यह पिलस टिक है यह मेरे पास होगा सबस्टेंस को ठीक है अब क suspense ऑक यह JItv this में तोनौ के समान फिट कर दो इसको ताले में चाबी के समान क्या कर दो बैटे फिट कर दो तो ये मेरे पास कर गया ताले में चाबी के समान फिट हो गया एक कंप्रेस्ट बन गया फिर के होगा मेरे पास फिर मेरे पास एंजाइम अलग हो जागा यानि के फिर मेरे पास के होगा एंजा मतलब हमारा बन्यों धार केमेरे पास टैक्ट कि है उसी था यी मैरे पास प्रोडेक्ट ठीक है exactly यह पिट यह क्या मैंने कहली है ए ettee हैंक पर यह मेरे पास एंजाइम है यह मेरे पास क्या अभास किया है सब्सटेंस है अ修 कि यह मेरे पास क्या सब्स्टेंस है और यह मेरे पास है कंप्लेक्स क्या बड़े मेरे पास यह कंप्लेक्स एंजाइम हमारा अलग हो गया एंजाइम मैंने अलग कर दिया और मेरे पास बनके तयार हो ठीक है इसको आप बड़े से बोक्स में से करके आप बंद करके आना पेप करता कोणाईडि करों की सता पर केवीटी होती जिसमं सक््क्रेस होते यह सब क्या होते हैं तुम्हारे पास active center होते हैं इनकी एक बिसेस अगरती होती है वे अभी प्रणों जिनकी अगरती परिपूरा होती है ताले में चाबी किसा पर ताले में चाबी साथ हो जाते हैं ठीक है एक यह एकशन बनता और यह अभडत होगार तो यह अभडत होगा और फिर यह अलग हो गया ठीक है अब सैम कहां नहीं हमने करें चाभी बनाई है मैंने चाएप को माना एंजाइम और सब्स्टेंस को माना यह अभी होगए मान फिर मैंने इन दोनों को मिला दिया एक एंजाइम सबस्टेंस कंप्लेस बन गया और फिर यह अबढ़ित होकर एंजाइम अलग हो जागा और मेरे पास प्रोडेट के होगा बार हो जागा है ना अगर चाहते हो तो इसको लिए सकते हो आप यहां पर लिख लेना कि भाया एंज ठीक है एंजाइम एंजाइम सबस्टेंस सबस्टेंस कंप्लेक्स ठीक है तो यह हो गया मेरे पास मेकैनिजम आफ मेकैनिजम आफ एंजाइम इसको यहां पर एम कर लेना ठीक है यह एम रहे गया यहां पर इसको आप मालेना मेकैनिजम आफ एंजाइम के टेलाइस ओके तो वड़ा जरूरी है यार इसको पढ़ना तो आई होप कि यह टोपिक आपको समझ में आ गया होगा अब मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स